Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे ऑटो एंसिलरी सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में और जानेंगे कि company किन प्रोडक्ट्स में जो है डील करती है, company के आगे क्या Future plans हैं, उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो company का नाम है Rane brake lining limited. Rane brake जो है राणे ग्रुप की company है और ऑटो एंसिलरी सेक्टर के अंदर इस ग्रुप ने एक अच्छा खासा जो है दबदबा बना रखा है और बनाया भी है और स्टॉक्स ने बेहतरीन जो है परफॉर्म करके दिखाया है पिछले कई सालों में। बिजनेसेस की अगर बात करेंगे तो इनके जो है स्टॉक्स लिस्टेड हैं राणे होल्डिंग के नाम से, राणे इंजन, राणे मद्रास, राणे ब्रेक लाइनिंग, इस तरीके से जो है इनकी इन नामों से जो है स्टॉक्स market के अंदर जो है लिस्टेड हैं। राणे ब्रेक की अगर बात करें 1964 में ये स्टेब्लिश हुआ, मार्केट लीडर है इंडिया के अंदर, फोर मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस है, मॉडर्न टेस्टिंग फैसिलिटी जो है मौजूद है और साथ के साथ टेक्निकल कोलेब्रेशन भी है इनका। एंड साथ के साथ अगर बात करें एक्सपोर्ट करते हैं फ्रिक्शन प्रोडक्ट्स को। प्रोफाइल बहुत ही अच्छी है company की। अगर बात करेंगे डोमेस्टिक market लीडरशिप है, लीडरशिप की अगर बात करें commercial vehicle, passenger cars, utility vehicle and two wheeler applications के लिए मोस्ट प्रिफर्ड ब्रांड है इन इंडिपेंडेंट रिप्लेसमेंट market के लिए। एंड लीडिंग सप्लायर हैं composite brake blocks to Indian railways, significant supplier हैं टू स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग्स के लिए। एक्सपोर्ट भी करते हैं, प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं 15 कंट्रीज के अंदर। Range and technology for Indian European commercial vehicle reference and CV disc brake pads to Europe. तो company बहुत ही अच्छी है, बढ़िया काम जो है कर रही है, आर एन डी भी जो है करती रहती है, टेक्नोलॉजी भी है company के पास में, आर एन डी कैपेबिलिटी है। एंड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स की अगर बात करें चेन्नई, पुडुचेरी, हैदराबाद एंड त्रिची के अंदर जो है प्लांट है। ऑटोमोटिव प्रोडक्ट की अगर बात करें तो company जो है चेन्नई प्लांट के अंदर ऑटोमोटिव, रेलवे, एरोस्पेस के लिए जो है प्रोडक्ट बनाती है। पुडुचेरी प्लांट में automotive and railway and Trichy के अंदर ऑटोमोटिव एंड हैदराबाद में ऑटोमोटिव एंड रेलवे। तो ऑटोमोटिव, रेलवे एंड एरोस्पेस, तो तीन जो है सेगमेंट हैं, तीन जो है सेक्टर हैं जिनके लिए जो है company प्रोडक्ट बनाती है एक ब्रेकिंग सिस्टम से रिलेटेड। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो इनके प्रोडक्ट्स आप देख सकते हैं, brake lining, disc pad, railway brake blocks and clutch facing, commercial vehicle brake pads, sintered brake pads, इस तरीके के जो है company के प्रोडक्ट्स हैं market के अंदर। एंड ऑपरेशनल परफॉर्मेंस Review अगर आप देखेंगे तो demand recovered across key serve segment. And जिस तरीके से जो है बिजनेस स्प्लिट की अगर बात करें, यहाँ पे अगर सेगमेंट वाइज अगर आप देखेंगे बाय व्हीकल तो इंडिया से जो है करीब करीब देखेंगे 55 एंड इंडिया आफ्टर market देखेंगे 41 एंड इंटरनेशनल की अगर बात करें तो वहाँ से करीब 4%। एंड बाय व्हीकल सेगमेंट अगर आप देखेंगे परसेंटेज इनका तो यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा जो आता है M and S C V heavy vehicle से आता है एंड एल और सब फिर M U V, M P V. Operational highlights की अगर बात करें, अचीव किया 100% delivery performance with all customers. तो धीरे धीरे company जो है बढ़िया परफॉर्मेंस की तरफ जो है मुझे लगता है आने वाले टाइम में बढ़ती हुई दिखेगी।
जिस तरीके से आने वाले टाइम में एक ब्रेकिंग सिस्टम तो हालाँकि ऐसा है कि ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है इन सारी चीज़ों की। अगर आप कोई भी अगर प्रोडक्ट अगर मार्केट के अंदर अगर उतार रहे हैं ऑटोमोटिव सेक्टर से रिलेटेड, तो इनके प्रोडक्ट की ज़रूरत है ही। और आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि ये कंपनी एक बढ़िया परफॉर्मर जो है बन के निकल सकती है राने ब्रेक। कुछ और फंडामेंटल्स मैं आपके सामने इसके रखूं तो 45 के आसपास की इसकी ईपीएस है। स्मॉल कैप कंपनी है, 553 का ज़्यादा बड़ा मार्केट कैप नहीं है। हालाँकि इसका डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छी है, 3.49 की, 10 की फेस वैल्यू है। एंड, uh, मैं आपका जो है यहाँ पे एक ट्रैक रिकॉर्ड इसका जो है बताता हूँ आपको कैसा ट्रैक रिकॉर्ड है इसका। रेगुलर कंटिन्यू जो है ट्रैक रिकॉर्ड बढ़िया है। 2021 में पच्चीस रुपए का डिविडेंड दिया है कंपनी ने। एंड यहाँ पे अगर बात करें रेवेन्यू की, रेवेन्यू जो है मिला जुला आ रहा है। रेवेन्यू में देखेंगे तो ग्रोथ नहीं है ज़्यादा, तो हालाँकि 17, 18, 19 में देखेंगे तो ग्रोथ देखने को मिल रही है, हल्की फुल्की ग्रोथ है, कोई ज़्यादा खास ग्रोथ नहीं है। लेकिन 2020-21 में देखेंगे तो फिर वो ये घिसा पिटा सा काम जो है हो गया। 2021 हालाँकि कोविड की वजह से कह भी सकते हैं कि गड़बड़ रहा ही है। और प्रॉफिटेबिलिटी अगर देखेंगे 2017, 18, 19 में प्रॉफिटेबिलिटी ठीक ठाक है। मतलब यहाँ पे अगर बात करी जाए तो कंपनी का ऐसा बिजनेस नहीं है कि डब्बा गोल हो गया है। कंपनी उतना रिटेन कर पा रही है जितना वो पहले प्रॉफिट या रेवेन्यू रिटेन कर पा रही थी, उतना जितना ला रही थी उतना ही जो है वो रिटेन कर पा रही है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। डेप्ट फ्री कंपनी है, सबसे बढ़िया बात यह है। क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखेंगे मिली जुली देखने को मिल रही है। एंड प्रॉफिटेबिलिटी की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो है प्रॉफिटेबिलिटी जून सितंबर में अगर दोनों को मिला के बात करें सिक्स सी आर की जो है रह गई है। और क्वार्टर को ईयर ऑन ईयर की बात करेंगे तो ये 31, तो यहाँ पे जो है ये डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। मार्केट उसी को ही देख के जो है स्टॉक परफॉर्म कर रहा है। मतलब 31 करोड़ से दो क्वार्टर के अंदर जस्ट अभी 6 करोड़ जो है आ पाया है। मार्केट देख रही है और देखने वाली है कि आने वाले जो है क्वार्टर के अंदर ये कंपनी कितना और प्रॉफिट एड ऑन कर सकती है इसके अंदर, क्योंकि अभी देखेंगे तो जस्ट ओनली 25% भी नहीं आया। अभी अगर सिक्स सी आर की अगर बात करें 31 के सामने, तो अभी जो है 25% भी नहीं आया, 25% भी जो है प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आई 6 महीने के अंदर। अब आने वाले 6 महीने में ये कंपनी यहाँ से कितना प्रॉफिट जो है लेके आ सकती है, अर्न कर सकती है, ये देखने वाली बात है। मार्केट उसी को ही दिखा रही है प्राइस बिहेवियर के अंदर, तो ये थोड़ा देखने वाली बात है। और मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी कम रह सकती है, जिस तरीके से चिप, चिप मेकिंग को लेके एक शॉर्टेज देखने को मिल रही है, प्रोडक्शंस को जो है देखने को जो है मिल रहा है, प्रोडक्शन इतना नहीं हो पा रहा है। मुझे देखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक डिस्टर्बेंस रह सकती है आने वाले तीन छः, तीन से छह महीने के अंदर। और लेकिन अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न काफी अच्छा खासा है। F I I D I के पास में एक अच्छी खासी होल्डिंग मौजूद है, डी I I के पास में खासकर राने होल्डिंग के पास में फोर्टी एट परसेंट के आसपास की जो है होल्डिंग है। एंड, uh, निशिनवो के पास में देखेंगे तो 21% की होल्डिंग है। और डी I I के पास में देखेंगे United India Insurance Company, G I C General Insurance Corporation के पास में होल्डिंग मौजूद है। म्यूचुअल फंड्स के पास में भी जो है होल्डिंग इस स्टॉक के अंदर जो है मौजूद है। बात करेंगे आरओई की तो 14 के आसपास की आरओई है एंड, uh, डेप्ट फ्री कंपनी है। बढ़िया बात यह है। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आप हमारे मेंबरशिप प्रोग्राम से अगर कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमसे अपना स्मार्ट पोर्टफोलियो भी मैनेज करवा सकते हैं। बात करें स्टॉक के चार्ट पैटर्न की तो स्टॉक का चार्ट पैटर्न अगर मैं आपके सामने रखूं तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ने बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है, हालांकि ऐसी बात नहीं है। और स्टार्टिंग जब से हुई थी उसके बाद में तो देखेंगे तो 2014 तक तो इसने स्टॉक ने कुछ भी नहीं परफॉर्म किया, वहीं की वहीं जो है कंसोलिडेशन देखने को मिला है। लेकिन उसके बाद में ये जबरदस्त परफॉर्मेंस आई है 2014 से लेके और 16, मतलब 2 साल तो जबरदस्त जो है रिकॉर्ड तोड़ जो है परफॉर्मेंस आती हुई दिखी है कंपनी की तरफ से। लेकिन यहाँ पे जो है फिर से डब्बा गोल जो है होता हुआ इसका दिखा है। और अब फिलहाल बात करें, <clears throat> अब की अगर बात रखें तो स्टॉक में ये जो गिरावट जो गहरा रही है इसको अगर देखा जाए तो 38.2% की रेजिस्टेंस के नीचे जो है स्टॉक फिसलता हुआ नजर आ रहा है। अब ये फिसलने की बात जो है वो इस वजह से है क्योंकि कम मार्केट कंपनी जो है इस बार जो है मुझे लगता है ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा डिस्टर्ब जो है रह सकती है प्रॉफिटेबिलिटी के लिहाज से। तो ये जो फॉल जो देखने को मिल रहे हैं लगातार कंटिन्यूअस, ये जो रेड जो कैंडल बनती हुई दिख रही है, यहाँ पे चार्ट में गड़बड़ी होती हुई दिख गई है और दिख चुकी है। और ये मुझे लगता है कि स्टॉक और यहाँ से फॉल हो सकता है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। और जिस तरीके से इस महीने में ये जो फॉल जो हो रहा है और ये वाला जो है पुरानी वाली जो कैंडल है उसका भी जो है इसने लो तोड़ दिया है, मुझे लगता है कि यहाँ से ये स्टॉक और जो है फिसल सकता है करीब 680-650 रुपए तक, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। और वहां पे अगर ये जाता है 680-650 के आसपास, वहां पे मुझे लगता है रिवाइवल के चांस बन सकते हैं। लेकिन वहां पे अगर आप इस स्टॉक के अंदर अगर दाव लगाते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की स्ट्रेटजी अपनाने में ही भलाई है।
परफॉर्म तो करेगा, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर की स्ट्रेटेजी अपनाने में भलाई इसलिए है कि हम सोच रहे हैं परफॉर्म करेगा, अगर वो परफॉर्म नहीं करता है तो कहीं ऐसा ना हो कि आपका जो है पैसा फंस जाए, क्योंकि इस समय पे बिल्कुल भी जो है कहीं भी स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रही है चार्ट के अंदर। और चार्ट जो है यहाँ पे अगर देखेंगे तो इसने 52 वीक हाई लो जो है इसने ब्रेक किया है, मतलब पूरे साल का जो है ये रिकवरी जो हुई थी वो सारी की सारी जो है रिकवरी अब ये ले चुका है, कंप्लीट जो है इसने फॉल में दिखा दी है। तो यहाँ पे एक ये देखने वाली बात है। अच्छा, एक बात है और मैं आपके सामने रखूं, 2016 से 2021 तक अब देखेंगे पूरा दिसंबर से दिसंबर आ गया, इस वाले एरिया में सबसे ज्यादा जो कैंडल देखने को मिलेंगी वो मिलेंगी रेड। तो ये रेड कैंडल का जो कॉम्बिनेशन जो देखने को मिल रहा है चार्ट में स्ट्रेंथ नहीं है, तो ये भी थोड़ा सा आपको जो है सोच के चलना चाहिए। हालाँकि मार्केट के अंदर और भी बढ़िया बढ़िया स्टॉक्स हैं ऑटो एंसिलरी सेक्टर के अंदर, अगर आप इसमें अगर आप इसमें जो है ग्रुप को बढ़िया मान के अगर आप पैसा लगा रहे हैं, क्वार्टर एंड क्वार्टर की स्ट्रेटेजी अपनाने में भलाई है, क्योंकि स्टॉक जो है इस समय पे अपने बेयरिश ट्रेंड में जो है जाता हुआ दिख रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि ये जो है ट्रेंड इसका रुकता कहाँ है और कहाँ से इसमें जो है रिवाइवल देखने को मिलता है। अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you.